Hello students, this is VIDEO NO. 10 of waves और इसके अंदर हम डिस्कस करेंगे standing waves in strings fixed at both ends. ठीक है, इसमें हम और भी ORGAN PIPES को भी डिस्कस करेंगे, उसके अंदर भी स्टैंडिंग वेव्स को डिस्कस करेंगे और स्ट्रिंग के अंदर भी डिस्कस करेंगे। ये स्ट्रिंग हमने ऐसा लिया है जिसमें दोनों एंड्स इसके फिक्स्ड हैं, एक रिजिड सपोर्ट के साथ दोनों कनेक्टेड हैं। तो अब ये आप देख सकते हो यहाँ पे जो मैंने जीआईएफ लगाया है, इसके अंदर क्या दिखाई दे रहा है आपको कि स्ट्रिंग जो है वो डिफरेंट डिफरेंट मोड्स में वाइब्रेट कर रहा है, डिफरेंट डिफरेंट मोड्स में वाइब्रेट कर रहा है। आप इस बात को समझेंगे, डिफरेंट डिफरेंट इसके अंदर स्टैंडिंग वेव्स बन रही हैं। ये स्टैंडिंग वेव क्यों बनेगी? जब भी आप इस स्ट्रिंग को प्लक करोगे, इसके अंदर एक डिस्टर्बेंस क्रिएट करोगे, तो उसके कारण क्या होगा कि इसके अंदर एक वेव फॉर्म, एक वेव ट्रेवल करेगी, एक स्टैंडिंग वेव ट्रेवल करेगी इस एंड से इस एंड पे, ठीक है। एंड आफ्टर रिफ्लेक्शन, ठीक है, यहाँ से यहाँ ट्रेवल करेगी, देखो मैं बताता हूँ, यहाँ से यहाँ ट्रेवल करेगी, ठीक है, और फिर after reflection it moves back, ठीक है, ये यहाँ से यहाँ ट्रेवल करेगी। तो यानी कि दो ट्रेवलिंग वेव्स यहाँ पे प्रेजेंट हो गई। अब दो ट्रेवलिंग वेव्स प्रेजेंट होने के कारण, अब दो ट्रेवलिंग वेव्स प्रेजेंट होने के कारण इतने से पार्ट में, इतने से पार्ट में दो ट्रेवलिंग वेव्स प्रेजेंट होने के कारण अल्टीमेटली उन दोनों का सुपरपोजिशन होगा जो हमने स्टैंडिंग वेव्स के अंदर पढ़ा, ठीक है। दो ट्रेवलिंग वेव्स जब उल्टी डायरेक्शन में फ्लो मूव करती हैं और जब उनका सुपरपोजिशन होगा तो स्टैंडिंग वेव क्रिएट होती है। ये हमने स्टैंडिंग वेव्स के कॉन्सेप्ट में पढ़ा था। अब वो स्टैंडिंग वेव का कॉन्सेप्ट हम, अ, तीन जगह लगाने वाले हैं। एक हम स्ट्रिंग्स में लगाएँगे, एक हम पाइप्स में लगाएँगे, ORGAN PIPES में, और ORGAN PIPES के भी दो केसेस ओपन एंड क्लोज्ड हमने डिस्कस करेंगे इसके अंदर डिटेल में, ठीक है। तो यहाँ पे ये मैंने इस, इस जीआईएफ के थ्रू आप देख सकते हो क्या हमें दिखाई दे रहा है, क्या कि इसमें डिफरेंट तरह के ये लूप्स देखो किस तरह से बन रहे हैं, ये डिफरेंट मोड्स हैं। एक ही तरह से स्ट्रिंग सिर्फ वाइब्रेट नहीं कर सकता, यहाँ पे बहुत से तरीके से वाइब्रेट कर सकता है, ठीक है। और इन जो जिन मोड्स में ये वाइब्रेट करेगा उसका हम इसमें एनालिसिस करेंगे कि डिफरेंट डिफरेंट फ्रीक्वेंसीज पे जो वो वाइब्रेट कर रहा है। This is the concept behind the guitar. जो गिटार होता है वो भी इसी कॉन्सेप्ट पे वर्क करता है, और किस तरह से ये वर्किंग होगी और किस तरह से इसकी फ्रीक्वेंसीज बनेंगी उसको हम इसमें डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी। जो डायग्राम आपको एग्जाम में बनानी है, ठीक है, वो तो यहाँ पे ये तो जीआईएफ तो आपको पता नहीं चलेगा। जो डायग्राम आपने पेपर में बनानी है वो मैं आपको अभी यहाँ पे बना के देता हूँ, ठीक है, यहाँ पे बना के दे रहा हूँ, वही आपने एग्जाम में बनानी है और उसके थ्रू फिर हम एनालिसिस करते हैं कि यहाँ पे क्या हो रहा है और किस तरह से ये वेव फॉर्म्स ड्रॉ की जाएँगी। उसकी एक मैं एक सिंपल मेथड भी आपको बताऊंगा, ठीक है। यहाँ पे एक चीज नोट करने वाली क्या है कि जो स्टैंडिंग वेव यहाँ बन रही है और स्टैंडिंग वेव्स में नोड और एंटी नोड का कॉन्सेप्ट था। अगर आप ध्यान से इस वेव फॉर्म को देखो तो आपको एक चीज नजर आएगी क्या कि यहाँ पे जो आपकी ये वाले एंड्स हैं ये फिक्स्ड हैं, और फिक्स्ड हैं तो यहाँ तो नोड्स बनेंगे ही बनेंगे, देख लो यहाँ पे भी ये नोड, ये नोड, ये नोड, ये नोड, यहाँ पे नोड बनेंगे ही बनेंगे। और ये जो यहाँ इस फर्स्ट केस में यहाँ पे ये एंटी नोड बन रहा है, sorry A N anti node बन रहा है, यहाँ पे एक और नोड बन रहा है, यहाँ पे तीन नोड्स बन रहे हैं, यहाँ पे दिख रहा है हमें सामने, ये देखो देखो ये नोड, ये नोड, और यहाँ पे ये एंटी नोड, यहाँ कितने बन रहे हैं, ये, ये एंटी नोड, ये एंटी नोड, ये एंटी नोड, ये एंटी नोड, देखो देखो ध्यान से, ठीक है, ये एंटी नोड्स। तो ये यहाँ पे सामने सामने क्लियर हो रहा है आपको। जिस, जिस पॉइंट की मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होती है उसको हम एंटी नोड बोलते हैं, जिस पॉइंट की जीरो डिस्प्लेसमेंट होती है उसको हम नोड बोलते हैं। आप देखो जिसको मैंने नोड मार्क किया है वो हिल भी नहीं रहे हैं, वो पॉइंट जो है स्ट्रिंग पे पॉइंट है वो हिल भी नहीं रहे हैं। ये कॉन्सेप्ट है इन STANDING WAVES का और किस तरह से हम इसको आगे एनालाइज करेंगे। अब diagram examination point of view से अगर बात करें कि वहां क्या डायग्राम बनाई जाएगी और वहां पे डिफरेंट मोड्स ऑफ वाइब्रेशन हम डिस्कस करेंगे अच्छे से, उसको देखते हैं अभी। ये एनसीईआरटी से डायरेक्ट मैंने स्क्रीनशॉट लिया है, जिसके अंदर ऊपर तो मैंने आपको तीन ही तरह के मोड्स दिखाए हैं, लेकिन यहाँ पे देखो क्या क्या लिखा है। जो फर्स्ट केस में फ्रीक्वेंसी जनरेट हो रही है that is, that is fundamental और फर्स्ट हार्मोनिक। सेकंड, अ, उसका मल्टीपल जो है वो मैं अभी आपको सिखाऊंगा किस तरह से हम ये करते हैं। ये सब जनरल एक मेथड हम सीखेंगे इसका। इतनी बात हमें क्लियर होनी चाहिए कि जो फिक्स्ड एंड हैं जब दोनों साइड पे, तो यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट जो है वो जीरो होगी। उन पॉइंट्स पे डिस्प्लेसमेंट जीरो होने के कारण वहां पे नोड्स बनेंगे। ये, ये इसमें फिक्स्ड बात है, ठीक है। और अब हम उसी वजह से, उसी की तरह से हम यहाँ पे ये क्रिएट करते हैं कि नोड बनना है, यहाँ तो नोड बनेगा लेकिन वो वेवफॉर्म किस तरह की बन सकती है वो हमने वेरिएशंस यहाँ पे क्रिएट की हैं। आप इस चीज़ को अच्छे से अंडरस्टैंड करना। फर्स्ट हम लिखने जा रहे हैं first mode of vibration. First mode of vibration में हमें क्लियर कट क्या दिखाई दे रहा है मैं आपको बताता हूं कि लेंथ एल के अंदर, लेंथ एल के अंदर कितना पार्ट ऑफ वेवफॉर्म बन रहा है, लैम्डा बाई टू। देखो कैसे मैं बताता हूं आपको। आप पहले क्या करो कि ये वेवफॉर्म बना लो। मैं आपको इसका एक सिंपल मेथड बताने लगा हूं जो आपका तीनों क्वेश्चंस में काम आएगा। ये एक वेवफॉर्म बना लो और इसके साथ ही एक इसकी उल्टी वेवफॉर्म बना लो, ऐसे करके बना लो। और फिर, फिर ऐसे याद करो कि जो स्ट्रिंग है वो दोनों एंड्स पे क्या है, दोनों एंड्स पे आपका फिक्स्ड है। दोनों एंड्स पे फिक्स होने के कारण नोड्स ही बनेंगे, इसलिए आपने स्टार्ट कहां से करना है, आपने स्टार्ट कर लेना है यहां से कि भाई नोड से स्टार्ट करना है। एक एंड पे नोड है तो इसलिए यहां से शुरू करो। अगर एक एंड पे एंटी नोड होता तो यहां से शुरू करते, लेकिन वहां पे फर्स्ट क्या है, नोड है, इसलिए वहां से शुरू किया। अब अगला नोड कहां है, यहां, तो ये हो गया आपका मोड वन।
उससे अगला मोड कहाँ है, नोड कहाँ है, सॉरी ये, तो ये हो गया मोड टू। तो देख लो आप मोड टू, मोड टू में वेव फॉर्म कैसी बनी है ये देख लो, ऐसी बनाओगे आप पेपर में ये, और इसके साथ ही नीचे ये ऐसे देख लो, यही बनी है मोड टू में, ये देखो ये वाली, ठीक है। इसमें और क्या देखने वाली बात है यहाँ पे, यहाँ पे जो देखने वाली बात है वो ये, ये, ये एग्जाम में नहीं बनानी है डायग्राम, ये सिर्फ अपने लिए रफ पे आप बना के देखो कि क्या मोड थ्री ये हो गया, जितने मोड बोले हो उतने बनो मोड बना सकते हो आप। शुरुआत किससे की, नोड से, और अगली लाइन कहाँ ड्रॉ करनी है आपने, नोड पे ही। तो आपको ये डायग्राम्स बनाने में कोई हेल्प, बहुत हेल्प हो जाएगी। अब आप ध्यान देना जरा, इस चीज़ पे ध्यान देना, मैं आपको जो बताऊंगा अभी क्या, कि फर्स्ट मोड के अंदर आपका कितना, इस वेव फॉर्म का कितना पार्ट क्रिएट हुआ पूरी लेंथ एल के अंदर, बस इतना ये, और ये कितना है, ये लैम्डा बाई टू है। इसको लैम्डा वन क्यों लिखा है, क्योंकि ये मोड वन है इसलिए इसको लैम्डा वन लिखा है। तो इसलिए lambda one is equal to क्या आ गया, देखो अब हम इसके आगे करते हैं, इसके आगे क्या आ गया, lambda one is equal to क्या आ गया, lambda one is equal to two L, lambda one is equal to two L. तो फ्रीक्वेंसी ऑफ वाइब्रेशन आपको मालूम है, फ्रीक्वेंसी ऑफ वाइब्रेशन का फॉर्मूला क्या होता है, फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला क्या होता है, यहाँ पे जो फ्रीक्वेंसी क्रिएट हुई वो उसका हमने फॉर्मूला अगर लिखना है, nu one is equal to क्या होता है, वी वेलोसिटी अपॉन लैम्डा। क्या वेलोसिटी अपॉन लैम्डा फॉर्मूला है किसका, फ्रीक्वेंसी का, ये आपको बताया हुआ है फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला किस तरह से याद रखना है, आपने वेलोसिटी का फॉर्मूला कैसे याद रखना है वो बता दिया आपको। तो क्या लिखा मैंने, फ्रीक्वेंसी is equal to क्या, वी अपॉन लैम्डा वन। अब आपको मालूम है V in case of strings किसके बराबर होता है, ठीक है, लैम्डा वन की value one upon two L, और जो आपका वेलोसिटी इन स्ट्रिंग्स है वो किसके बराबर होती है, T upon mu, mu is the mass per unit length, T is the tension, ठीक है। और इसको अगर आप क्या मान लो, इसको आप न्यू मान लो, इसको आप न्यू मान लो, ठीक है, इसकी वैल्यू आप न्यू वन को आपने न्यू के बराबर मान लिया, मैं अभी बता रहा हूं क्यों माना, और इस ये आपका न्यू वन आ गया, ठीक है। तो this is minimum frequency, ये आप मिनिमम फ्रीक्वेंसी इससे क्रिएट कर सकते हो, क्योंकि, अ, <clears throat> ये मिनिमम फ्रीक्वेंसी आ गई इसकी, ये, अ, जो आपका फ्रीक्वेंसी है इससे, इससे कम, अ, इससे, इससे ज़्यादा लैम्डा कभी हो नहीं सकता, ठीक है। ये मैक्सिमम जो इसकी मिनिमम वैल्यू आएगी फ्रीक्वेंसी की वो इसके बराबर है, इससे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी कभी, इससे कम फ्रीक्वेंसी नहीं आप क्रिएट कर सकते स्ट्रिंग के अंदर with, uh, with both the end fixed. इसलिए इस मिनिमम फ्रीक्वेंसी को हम क्या बोलते हैं, we call it first harmonic, हम इसको फर्स्ट हार्मोनिक बोलते हैं या फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी बोलते हैं, मैंने लिखा होगा ऊपर, इसको क्या बोलते हैं, फर्स्ट हार्मोनिक या फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी बोलते हैं, ये चीज़ जो लिखी है।
अब इसके आगे नेक्स्ट आता है, देखना, अब हम करेंगे सेकेंड मोड ऑफ वाइब्रेशन, ठीक है, सेकेंड मोड ऑफ वाइब्रेशन और इसका एक फॉर्मूला डिराइव कर लेंगे। आप जरा ध्यान देना कैसे, देखो सेकेंड मोड ऑफ वाइब्रेशन क्या आएगी। अब सेकेंड मोड ऑफ वाइब्रेशन के लिए आपने कितनी डायग्राम बनानी है, देखो जरा, सेकेंड मोड ऑफ वाइब्रेशन के लिए आपकी जो डायग्राम बनेगी वो ऐसी बनेगी। देखो ये आ गया आपका सेकेंड मोड ऑफ वाइब्रेशन, इतना, ये तो पूरा लैम्डा आ गया, पूरी वेव फॉर्म है ये देखो, ठीक है, ये उल्टी वाली को देखने की जरूरत नहीं है। अब एक वेव फॉर्म को देखो क्या पूरी की पूरी बनी या नहीं, तो इसलिए मैं क्या लिखूंगा, देखो ध्यान से, इसको मैं ऐसे लिखूंगा, इसको कैसे लिखना है, इसको हम इस तरह से लिखेंगे। देखो L is equal to lambda two, lambda two पूरा लैम्डा आ गया, ठीक है, तो lambda two is equal to L आ गया, पूरा ऊपर से मैच करके लिखते जाओ, lambda two is equal to L आ गया, न्यू टू ये दूसरी फ्रीक्वेंसी, ठीक है, जो पहले वाले से कम आएगी, we velocity तो सेम रहेगी क्योंकि टी चेंज नहीं हो रहा, म्यू चेंज नहीं हो रहा, तो lambda two equal to one upon L, ये उससे ज़्यादा आई, वन अपॉन उससे डबल आई, देखो ध्यान से, ठीक है, उससे double I is equal to कितना आ गया, क्या लिखेंगे, अगर उसको न्यू लिखा था तो ये क्या बन गया, टू न्यू, उससे डबल आई, जो मिनिमम फ्रीक्वेंसी थी उससे डबल आई, तो उससे डबल आई तो इसको क्या बोलेंगे, इसको इसीलिए बोलते हैं सेकेंड हार्मोनिक। वो फर्स्ट हार्मोनिक था इसलिए ये सेकंड हार्मोनिक आ गया, क्योंकि टू से मल्टीप्लाई करके मिनिमम फ्रीक्वेंसी वाले को टू से मल्टीप्लाई करके ये आंसर आया, तो इसलिए इसको क्या बोलते हैं, सेकेंड हार्मोनिक, ठीक है। फिर आ गया थर्ड मोड ऑफ वाइब्रेशन। अब थर्ड मोड ऑफ वाइब्रेशन को अंडरस्टैंड करते हैं, देखो कैसे मैं बताता हूं आपको। देखो आपने क्या करना है, फिर से मैं आपको बता रहा हूं कि अगर जैसे मुझे कोई थर्ड मोड पूछ ले तो मैं क्या करूंगा, मैं बताता हूं आपको। आप पहले एक वेवफॉर्म ड्रॉ कर लो ऐसे, और इसकी एक उल्टी वेवफॉर्म भी ड्रॉ करके रखो, तो देखो कितना ईजी हो जाएगा आपके लिए डायग्राम बनाना। जो मर्जी आपको पूछ ले, देखो कितना ईजी हो जाएगा। देखो फर्स्ट आपको मालूम है कि नोड बनेगा कॉन्सेप्ट के साथ, ये आ गया आपका वन जो हमने बना दी है, वन मोड, सेकेंड मोड और ये थर्ड मोड जिसमें मैं इंटरेस्टेड हूँ। ये यही डायग्राम आपने पेपर में बनानी है इतनी, ठीक है, लेकिन साफ साफ, ठीक है। ये पेपर की डायग्राम नहीं, ये रफ के लिए है, अपने अंडरस्टैंडिंग के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे ये देखो, ये थर्ड मोड आ गया, यही डायग्राम मैंने बनाई है, देखो ध्यान से, ये नहीं बनाना, ये वाला इतना बनाना है, यही डायग्राम है, बस यही डायग्राम पेपर में बनानी। अब मुझे देखना है यहाँ कितनी वेव फॉर्म बनी। अब कितनी वेव फॉर्म देखने के लिए पहले इसको उड़ा दो, पीछे वाली देखो, ये उल्टी वाली जो बनाई है उसको उड़ा दो, ओहो, उल्टा उड़ा दिया मैंने, ये वाली उड़ा दो। ये कितनी वेवफॉर्म बनी है बताओ? एक पूरी बनी, एक ये पूरी बनी है, ठीक है, ये हो गया लैम्डा, और ये आधा लैम्डा, एक पूरा लैम्डा एक आधा लैम्डा, यानी कि three by two lambda, three by two lambda हो गया ये। बस ये कहानी है इसकी, कुछ नहीं है। ये जो जितना पार्ट यहाँ बनाया है इसका कोई ज़रूरत नहीं है आपको, कोई इसको पेपर में नहीं, पेपर में जो लिखना है वो यही लिखना है जो मैं लिख रहा हूँ पहले भी। अब मैं यहाँ क्या लिखूंगा आप देखना ध्यान से। अब मैं यहाँ जो लिखूंगा वो ये आएगा, L is equal to three by two lambda three. Lambda three क्यों लिख रहे हैं ये भी समझो, ठीक है। तो lambda three is equal to क्या आ गया, टू बाई थ्री एल, ठीक है। यहां से फिर ये लिखा तो फिर मैं लिखूंगा न्यू थ्री थर्ड हार्मोनिक। अब ये थर्ड बनेगा क्या बनेगा वो देखते हैं अभी, ठीक है। तो ये क्या बन गया, one upon V upon lambda three. जब वी अपॉन लैम्डा थ्री लिखा तो फिर आपने लिखना है, इसको लिखना है three by two L, three by two L under root of V की वैल्यू क्या होती है, टी बाई म्यू। क्या ये थ्री न्यू के बराबर आया? न्यू क्या है, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, और इसीलिए इसको क्या बोलेंगे, थर्ड हार्मोनिक, थर्ड हार्मोनिक, ठीक है। पेपर के पॉइंट ऑफ से बात करूं तो आपने पेपर में ज़्यादा डायग्राम्स नहीं बनानी, एक ये बनाओ, दो तीन बना दो, बस बस थ्री बहुत है, तीन बनाने के लिए बहुत है। ये आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए नोड एंटी नोड ये भी सब आपको दिख रहे हैं कहाँ कहाँ बन रहे हैं, ये सब अच्छे से लिखना है जैसे लिखा हुआ है ऊपर डायग्राम में, ठीक है। तो यहाँ से ये आ गया थर्ड हार्मोनिक। अब सारी हार्मोनिक कोई निकालने की जरूरत नहीं है। ये थर्ड हार्मोनिक जब हमने बनाया, थर्ड हार्मोनिक बनाने के बाद आप इसको एक जर्नल भी लिख सकते हो। जर्नल आपका फॉर्मूला बन गया म्यू एन का, ठीक है। म्यू एन का फॉर्मूला क्या बन गया, ठीक है, एंथ हार्मोनिक, क्या बोलेंगे इसको, एंथ हार्मोनिक क्या बना, वो बन गया N upon two L under root of T by mu बन गया। और जो यहाँ फ्रीक्वेंसीज की रेशो आई वो क्या आई, one is to two is to three, one is to two is to three. वहाँ पर यहाँ पे मतलब आपको इस तरह से वैल्यूज मिल जाएंगी सारी। तो ये जनरल फॉर्मूला आपका तैयार हो गया इसका फ्रीक्वेंसी का इस केस में, ठीक है। ये जनरल फॉर्मूला आपका तैयार हो गया। ये इस तरह की फ्रीक्वेंसीज हमें एक ऐसे स्ट्रिंग में मिलेंगी जिसके दोनों एंड्स जो हैं वो फिक्स्ड हैं। तो ये बन गया इसकी कहानी यहाँ से। और यहाँ से आपको क्या दिख गया कि यहाँ पे बस इसमें और कुछ है नहीं, तो ये सब सिंपल बात थी इसके अंदर और कुछ नहीं इसमें बताने वाली बात। अब ये standing waves in closed organ pipes हमने ले ली। ये पाइप की तरह है एक, इसका ये वाला एंड क्लोज्ड है, ठीक है, ये वाला एंड क्लोज्ड है। इसके अंदर ये एयर मॉलिक्यूल्स आपको दिखाई दे रहे हैं, एयर पार्टिकल्स दिखाई दे रहे हैं जिनकी वाइब्रेशंस होंगी लॉन्गिट्यूडनली, ठीक है, लॉन्गिट्यूडनल वेव्स बनती हैं, ये आपको क्लियर कट पता है। अब यहाँ पे क्या सीखने वाली बात है कि ये वाला एंड जो है ये क्लोज्ड है, ये वाला एंड जो है वो क्लोज्ड है, और किस तरह से हम करेंगे उसको देखना है अभी आपने।
ये देखो, इसमें ये देखने वाली चीज़ है, ये किस तरह से वाइब्रेशंस होंगी। अब वाइब्रेशंस देखो, ये जो स्टैंडिंग वेव यहाँ बनेगी वो वेव जो है वो इस तरह की बनेगी, ठीक है, इस तरह की वेव बनेगी आपकी जो, ये देखो, ये इसमें इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि जो इधर है उसकी डिस्प्लेसमेंट कितनी हो रही है। अच्छा, डिस्प्लेसमेंट पार्टिकल की यहाँ पे कैसी होगी, parallel to the wave form. अब उसमें क्या नोट करने वाली बात है, जरा ध्यान देना, इसमें जो नोट करने वाली बात है उसमें ये है, देखना, जो ये वाला एंड है, ये वाला, ये वाला फिक्स्ड एंड है, ये एंड फिक्स्ड है, और यहाँ पे वाइब्रेशन, और वाइब्रेशन जो हो रही है वो कैसी हो रही है, इस तरह से, इस तरह से वाइब्रेशन होगी। पार्टिकल्स जो हैं वो इधर इधर मूव कर रहे हैं। सबसे ज्यादा जो पार्टिकल मूव कर रहा है वो कौन सा वाला, ओपन एंड वाला, इसलिए यहाँ पे एंटी नोड बनेगा। जिसकी सबसे ज्यादा पार्टिकल्स की वाइब्रेशन होती है वहां पे क्या बनेगा, एंटी नोड, और यहां पे क्या बनेगा, नोड बनेगा। बस इसी बेसिस पे इसकी डायग्राम्स बनानी है, और बिल्कुल वैसा ही कॉन्सेप्ट है जैसा हमने पहले पढ़ा, उसी बेसिस पे इसको भी अंडरस्टैंड करते हैं। देखो कैसे, अब देखो ये डायग्राम्स आपने जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बनानी है वो ये है, ठीक है। यहाँ पे एंटी नो, यहाँ पे नोड बनेगा, जो फिक्स पॉइंट है वहां पे नोड बनेगा, और जो आपका यहाँ ओपन एंड है वहां पे क्या बनेगा, यहाँ पे आपका एंटी नोड बनेगा। दो तरह की ORGAN PIPES आपने पढ़नी है, एक है वो जो ओपन ORGAN PIPES हैं जो दोनों एंड से ओपन है, ये क्लोज्ड ORGAN PIPE है जो एक एंड से क्लोज्ड है, दोनों एंड से क्लोज्ड कोई पाइप नहीं होती ऐसी, ठीक है। तो यहाँ पे आपने क्या किया, यहाँ पे आपने एक चीज़ अंडरस्टैंड करनी है कि, कि वेव फॉर्म किस तरह की बनी है। देखो यहाँ पे फर्स्ट हार्मोनिक ये इस तरह का, मतलब यहाँ पे कैसे वेव फॉर्म बनाओगे आप, मैंने आपको पीछे भी सिखाया, इस बार भी सिखाता हूँ। देखो किस तरह से हम बनाएंगे। पहले वही वेव फॉर्म्स आप बना लो, फिर मैं आपको इसके डिफरेंट मोड्स बताता हूं कि किस तरह से first mode of vibration, second mode of vibration, इसमें भी हमने करना है। ये आ गई आपकी एक वेव फॉर्म बना लो, ठीक है, फिर इसकी उल्टी वेव फॉर्म बना लो। देखो कितना इंटरेस्टिंग बताऊंगा आपको, इससे आपको सब याद हो जाएगा। ये ऐसे बना लो, और फिर क्या करो, पहला, पहला पॉइंट क्या आएगा, पहला नोड है कि एंटी नोड है, यहाँ पे क्या है, ओपन एंड, ओपन एंड है तो क्या बनेगा, एंटी नोड। तो ओपन एंड एंटी नोड, तो यहां से शुरू करना है आपने, यहां से एंटी नोड से, नोड से नहीं शुरू करना इस बार। ये एंटी नोड हो गया ना, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट पार्टिकल की, ऊपर नीचे, ये पार्टिकल ऊपर भी जाता है नीचे भी जाता है, ठीक है, ऊपर यहाँ पे ऊपर नीचे नहीं जाता, लॉन्गिट्यूडनली मतलब ये ऐसे ऐसे जाता है, ऐसे ऐसे, ठीक है। लेकिन डिस्प्लेसमेंट, ये ग्राफ होता है डिस्प्लेसमेंट कितनी ज्यादा है, ठीक है। ये ग्राफ ये नहीं है कह रहा है कि ऊपर जा रहा है कि नीचे जा रहा है, ये ग्राफ कहता है डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम किसकी है, तो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट, ये ग्राफ होता है डिस्प्लेसमेंट का, जैसे डिस्प्लेसमेंट ग्राफ, ठीक है। तो डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम इसकी है डिफरेंट डिफरेंट पार्टिकल्स की, ठीक है। इस पार्टिकल की मैक्सिमम, तो शुरू कहां से किया, यहां से। अब फर्स्ट तो वहां क्या होगा, एंटी नोड, ये लो, पहला आ गया एंटी नोड और क्लोज पे क्या आ गया? नोड। और ये आपकी फर्स्ट वाइब्रेशन, ये फर्स्ट मोड ऑफ वाइब्रेशन आ गया। इसलिए फर्स्ट मोड ऑफ वाइब्रेशन में आपको इस तरह का, इस तरह की डायग्राम मिलेगी। फर्स्ट मोड ऑफ वाइब्रेशन में आपको इस तरह की डायग्राम बनेगी जो मैंने अभी बताई। ये है आपका फर्स्ट मोड ऑफ वाइब्रेशन, ठीक है, जहां लिखा हुआ है फंडामेंटल, जब से लीस्ट फ्रीक्वेंसी आपको यहां मिल रही है। कैसे मिल रही है मैं बताता हूं। ये कितना पोर्शन है अभी आपको पूछे, ये आपकी वेव फॉर्म थी पूरी, ये पूरी वेव फॉर्म का कितना पोर्शन है ये आपको देखना है। ये पूरी वेव फॉर्म का सिर्फ इतना सा पोर्शन है, इतना कितना है ये लैम्डा बाई फोर, ये कितना है लैम्डा बाई फोर। अब इसीलिए फर्स्ट मोड ऑफ वाइब्रेशन जब हम पढ़ेंगे, आओ देखें फर्स्ट मोड ऑफ वाइब्रेशन देखो किस तरह से देखो। अब ये फर्स्ट मोड ऑफ वाइब्रेशन तो डायग्राम कौन सी बनानी है आपको बड़े अच्छे से पता है क्या बनाना है आपने, ये डायग्राम बनानी है, ये वाली, ये वाली डायग्राम आप बनाओगे, ठीक है। अब ये डायग्राम बनाओगे और लेकिन करेंगे क्या वो देखो, मैंने अभी क्या बताया आपको कैसे याद करना है, बड़ा सिंपल है कि इसकी पूरी लेंथ के अंदर, इसकी पूरी लेंथ के अंदर कितना, कितना लैम्डा बन रहा है, लैम्डा बाई फोर, कितना बन रहा है लैम्डा बाई फोर। अब देखो कैसे, क्लोज्ड organ pipe है ये और इसमें फर्स्ट में लैम्डा बिल्कुल एल इज इक्वल टू क्या आ गया, देखो ध्यान से, L is equal to lambda one by four. Lambda one क्यों लिखते हैं क्योंकि फर्स्ट मोड है, और lambda one is equal to क्या आ गया, lambda one is equal to four L आ गया। फिर मैं बोलूंगा न्यू वन, फर्स्ट फ्रीक्वेंसी जो आपको मिल रही है यहाँ पे मिनिमम फ्रीक्वेंसी जो मिलेगी वो किसके बराबर होगी, we upon lambda one. जब we upon lambda one लिखा तो we upon, तो वी कितना है, वी ये, ये साउंड वेव्स हैं, इसलिए साउंड वेव्स के केस में आपको क्या, आपका वेलोसिटी का क्या फॉर्मूला है वो आपको मालूम है अच्छे से, ठीक है। वो velocity of the waves gamma P upon rho, बस बन गया वन अपॉन फोर एल, ये आ गया। और इसको आप न्यू मान लो, इस फ्रीक्वेंसी को आप न्यू मान लो, और ये this is the minimum frequency, this is the minimum frequency and is called fundamental frequency, ठीक है, ये क्लोज्ड organ pipe के लिए फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। इसी तरह से सेकेंड मोड ऑफ वाइब्रेशन देखते हैं अभी। सेकेंड मोड ऑफ वाइब्रेशन में फिर से अगर मैं आपको सिखाऊं कि किस तरह से आपने करना है काम, वो मैं आपको बता देता हूँ। ये देखो मैं थोड़ा जल्दी बता देता हूँ। ये आ गया आपकी वेव फॉर्म, फटाफट बना लेनी है, कभी भी आपको कोई पूछ ले, बनाई। फिर उसके बाद आपको मालूम है एक एंड ओपन है जहाँ पे, वहाँ पे एंटी नोड बनना है, एंटी नोड बनना है तो वहाँ पे आपने पहले से एक ये बना लिया जी भाई ये एंटी नोड है, तो ये आ गया इस एंड पे। अब अगला एक नोड, तो ये फर्स्ट मोड ऑफ वाइब्रेशन आप ले चुके हो, ये सेकंड आ गया, तो वेव फॉर्म कितनी बनी, ये लो इतनी बनी। ये कितनी है, ये कितनी है देखो, ये आधा, ये लैम्डा बाई टू और ये lambda by four, lambda by two plus lambda by four, lambda by two plus lambda by four is equal to, is equal to three lambda by four, is equal to three lambda by four. ठीक है, तो ये बन गया, यहाँ से आ गया। तो यहीं से हम डायरेक्ट लिख लेंगे। अब क्या सेकंड मोड ऑफ वाइब्रेशन में आप क्या लिखेंगे, ये पेपर में ये सब रफ पे करना है, ठीक है, ये रफ पे करना है। डायग्राम्स आपकी बनी हुई हैं ऊपर जो आपने बनानी है, तीन ही मोड आपने दिखाने होते हैं हर जगह, यहाँ पे भी आपने दिखा दिया। एल इज इक्वल टू फटाफट लिखेंगे, एल इज इक्वल टू क्या बना, थ्री लैम्डा, एल हो गया लेंथ ऑफ द ट्यूब, ठीक है, length of the pipe, lambda two upon four, यहाँ से पता चल गया lambda two is equal to four L upon three. फिर मैंने लिखा फ्रीक्वेंसी किसके बराबर, वी अपॉन लैम्डा टू। जब मैंने वी अपॉन लैम्डा टू लिखा तो वी अपॉन लैम्डा टू में हम लिखेंगे वी कितना, वी तो आपको मालूम है लैम्डा टू की वैल्यू, ये उल्टा उल्टा कर दो इसको, थ्री अपॉन फोर एल, ध्यान देना, three upon four L, under root of, interesting बात बतानी है एक, under root of gamma P upon rho, ये कितना आया, ये थ्री न्यू है, वो न्यू था, ये थ्री न्यू है, तो थ्री न्यू है तो इसमें सेकंड हार्मोनिक नहीं मिलेगा, यहाँ डायरेक्ट इसको थर्ड हार्मोनिक बोलेंगे, this will be third harmonic, ठीक है, थर्ड हार्मोनिक। जो इसका, जो इसका फर्स्ट ओवरटोन आया, मतलब एक मिनिमम है, मिनिमम का जो पहला मिला, सेकंड आपको मिलेगा ही नहीं यहाँ, इसलिए इसको फर्स्ट ओवरटोन भी बोलते हैं, ठीक है। तो this is third harmonic, third harmonic frequency, ऊपर सब लिखा हुआ है डायग्राम के अंदर ही मेंशन कर दो हर चीज को, थर्ड हार्मोनिक। फिर हम पहुँचे आगे, अब थर्ड मोड ऑफ वाइब्रेशन आप खुद कर सकते हो उसको, ठीक है। थर्ड मोड ऑफ वाइब्रेशन में आप यहीं पे, अगर मैं इसको बताऊं, यहीं पे आपको कलर चेंज करके बता देता हूं। थर्ड मोड ऑफ वाइब्रेशन में आप कहाँ तक जाओगे, ये, ये अगला एंटी, अगला नोड यहाँ तक, ठीक है। तो वो कितना हो गया, ये हो गया आपका पूरा लैम्डा, देखो एक पूरा लैम्डा और ये लैम्डा बाई फोर, ठीक है, लैम्डा बाई फोर, तो पूरा lambda plus lambda by four is five lambda by four. तो फाइव लैम्डा बाई फोर करोगे तो आप देखो किस तरह से आपको मिलेगा, आराम से मिल जाएगा। देखो अब थर्ड मोड ऑफ वाइब्रेशन बनाना है तो आप देखो, अब मैं आपको दोबारा सिखा देता हूँ एक बार किस तरह से हम करते हैं ये सब। ये बनाई, ऐसे बनाया, ये नोड ले लिया, ये anti node, sorry anti node आ गया शुरू में, ये पहला मोड था, ये दूसरा मोड है, ये तीसरा मोड है, तो तीसरे मोड में ये आ गया। कितनी वेव फॉर्म बनी, यहाँ से मार्क कर लो उसको। अब कोई तुम्हें पूछे ये कितनी लेंथ है वेव फॉर्म की, तो तुमने क्या बोलना है, ये लैम्डा और ये लैम्डा बाई फोर, तो lambda plus lambda by four is five lambda by four.
ठीक है, तो ये आपकी पाइप थी जिसकी लेंथ एल थी, एल इज इक्वल टू क्या आ गया, फाइव लैम्डा बाई फोर। तो ये थर्ड मोड ऑफ वाइब्रेशन में आप लिख दो ये सब। तो L is equal to third mode of vibration में क्या आएगा, five lambda three upon four, lambda three is equal to five four L upon five lambda three, क्या कर रहा हूँ, lambda three is equal to four L upon five बस। फिर उसके बाद न्यू थ्री, थर्ड फ्रीक्वेंसी जो हमें यहाँ मिली कितनी हुई वो, nu three is equal to क्या हो गया, फाइव, सॉरी वो हो गया V upon lambda three, lambda three कितना, फाइव अपॉन फोर एल, है ना, इसको उल्टा कर दो ना, five upon four L under root of ये लो, ठीक है, ये किसके बराबर, फाइव न्यू के बराबर, न्यू जो मिनिमम फ्रीक्वेंसी फर्स्ट मोड में हमने निकाली थी, ठीक है, इसलिए ये फिफ्थ हार्मोनिक, ये हमें सब समझ आ गया, ठीक है। और इसमें आपको डायरेक्ट डायरेक्ट दिखाई दे रहा है कि nu one is to nu two is to nu three dash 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 is equal to one is to three is to five dash dash dash, ठीक है। जर्नल अगर आप न्यू एन मैं बोलूँ आपसे किसके बराबर आया तो किसके बराबर आ गया, न्यू एन, न्यू एन बराबर आ गया, ये ऑड नंबर है तो ऑड नंबर है तो two N, two N minus one upon two into one upon four L under root of ये बन गया, ठीक है। N equal to zero, N equal to one two, इसको प्लस कर दो, प्लस कर दो तो ज़ीरो वन टू थ्री ऐसे करके वैल्यू डालो तो आपको ये सारी फ्रीक्वेंसीज मिल जाएंगी, सारी फ्रीक्वेंसीज मिल जाएंगी। अगर कोई टू एन माइनस वन लिखे तो फिर वन से शुरू करना होता है, ज़ीरो से नहीं, बस इतनी बात याद रखना, ठीक है। ऑड नंबर का है ना, ऑड, ऑड फ्रीक्वेंसीज आई तो ऑड नंबर के लिए ना two N plus one, upon two क्यों किया, अपॉन टू नहीं करना, एक मिनट एक मिनट, अपॉन टू क्यों किया भाई, अपॉन टू नहीं करना, ठीक है। बस ये इसका आंसर आ गया, इसकी जर्नल फ्रीक्वेंसीज का हमने फॉर्मूला आंसर निकाल लिया ये, ठीक है। किसके बराबर आ गया ये, टू एन माइनस वन, हाँ yes, two N minus one upon four L, two N minus one लिखा हुआ है बुक्स ने, तो आप भी माइनस लिखना चाहते हो माइनस लिख दो। माइनस लिखने से ये होगा कि ये एन की वैल्यू जो मैंने नीचे लिखी है ना, बस ये चेंज होता है और कुछ नहीं। अगर आप टू एन माइनस वन लिखोगे, चलो माइनस लिख देते हैं, तो चेंज क्या होगी, ये ज़ीरो नहीं आएगा, वन से शुरू होगा, तो ठीक है, बेटर है, ठीक। अब देखो, अब आ गया आपका नेक्स्ट वाला क्या, नेक्स्ट आ गया आपका स्टेशनरी स्टेशनरी वेव्स या STANDING waves. स्टेशनरी वेव्स या STANDING WAVES कुछ भी बोल सकते हैं इन ओपन ORGAN PIPE, ठीक है। ओपन ORGAN PIPE को अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं। देखो अब stationary waves in STANDING WAVES जब हम बात करेंगे किसकी, ओपन ORGAN PIPES की, तो ओपन ORGAN PIPES में देखो, ये देखो ओपन ORGAN PIPE में दोनों जगह डिस्प्लेसमेंट होगी, नोड इधर सेंटर में क्रिएट होगा, नोड जो है वो सेंटर में क्रिएट होगा और इधर और इधर दोनों जगह एंटी नोड क्रिएट होगा, ठीक है, इधर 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 दोनों जगह एंटी नोड क्रिएट होगा। अब देखो, ये देखो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट किसकी है, ओपन एंड्स पे, जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है वो ओपन एंड्स पे है, ठीक है। अब देखो, अब इसको कैसे अंडरस्टैंड करेंगे ये भी देख लो, ठीक है। इसकी भी डायग्राम्स हैं, इसकी भी डायग्राम्स हैं। आपको इतना पता चल गया कि ओपन एंड्स पे क्या बनने हैं, एंटी नोड बनने हैं। एंटी नोड बनने हैं तो फिर पहले से रेडी रहो। ये देखो मैंने आपको सिखाया भी पहले कैसे करते हैं ये सब, इसको कैसे करना था मैंने अभी आपको बता दिया। फिर इसकी डायग्राम भी देख लेंगे। ये बन गया आपका, ये बना लो पहले, फिर उसके बाद ये बना लो, और फिर क्या बोलो, दोनों एंड्स पे क्या बनना है, एंटी नोड बनना है ना, तो दोनों पहले पहले वाला मार्क कर लो, पहले वाला मार्क कर लिया, यहाँ पे एंटी नोड आपने बना दिया कि भाई ये एंटी नोड वाला केस आ गया, ठीक है। एंटी नोड यहाँ बना। अब दूसरा एंटी नोड या कहाँ आएगा, यहाँ, ये फर्स्ट मोड में ये डायग्राम आपकी है इतनी, ये जब आप बनाओगे तो इसको ये इतनी सी डायग्राम है यहाँ, ये ऐसा ऐसा, ठीक है। अब देखो इसको आगे देखते हैं, इसको मैं डायग्राम आपको दिखा देता हूँ, इसकी डायग्राम्स कैसी हैं। ये देखो, ये आ गया आपका फंडामेंटल, ठीक है। आपने कितनी, कितनी ये वेव फॉर्म कितनी है, अगर आपको गिनना हो तो कितना है, ये लैम्डा बाई फोर, ये भी लैम्डा बाई फोर, कितना हो गया लैम्डा बाई टू, तो लैम्डा बाई टू आ गया। तो फर्स्ट मोड ऑफ वाइब्रेशन में क्या आएगा देखो, तो फर्स्ट मोड ऑफ वाइब्रेशन में देखो क्या लिखेंगे, L is equal to lambda one upon two, lambda one upon two बना, लैम्डा बाई टू अभी सिखाया मैंने कैसे बना देखो, ठीक है। फिर उसके बाद lambda one is equal to two L, lambda one is equal to two L, फिर उसके बाद, उसके बाद आपका आ गया न्यू वन, फर्स्ट जो मिनिमम फ्रीक्वेंसी कितनी मिलेगी, V upon lambda one equal to one upon two L under root of, ये भी साउंड वेव्स हैं, साउंड वेव्स की वेलोसिटी का फॉर्मूला आपको कराया है पहले, तो ये बन गया इसका। और इसको आप से मान लो ये न्यू है, ये मिनिमम फ्रीक्वेंसी है, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी लिख दो इसको, फिर उसके बाद second mode of vibration second mode of vibration बनाने के लिए फिर से मैं आपको एक वो बता रहा हूँ जो मैंने आपको ट्रिक सिखा रहा हूँ कि कैसे आपने काम करना है। शॉर्टकट जो है, क्या ये वेव बना ली फटाफट, बनाई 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 बनाई, ठीक है। फिर क्या करो, फिर क्या करो, देखो एंटी नोड, दोनों जगह एंटी नोड। पहला एंटी नोड ये था, छोड़ दिया। अब दूसरे वाले की बात है तो यहाँ है। जैसे ये बनाया फटाफट, फिर देखो कितना बना है इसमें वेव फॉर्म, ये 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 ध्यान से देखो कितनी है ये, ये लैम्डा बाई फोर, ये लैम्डा बाई फोर और ये लैम्डा बाई टू, तीन सेक्शन दिख रहे हैं इसलिए ये लैम्डा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका थर्ड मोड ऑफ वाइब्रेशन में क्या आएगा मैं बता देता हूँ आपको। सेकंड मोड ऑफ वाइब्रेशन में क्या आएगा, यहाँ पे सीधा लिख दिया हमने L is equal to, L is equal to lambda two, L is equal to पूरा लैम्डा बना, ठीक है। तो L is equal to lambda two, lambda two is equal to L, एक ही बात हो गई। फिर उसके बाद हमने लिखा न्यू टू, सेकंड फ्रीक्वेंसी जो मिलेगी first overtone, second frequency first overtone है ये, ठीक है। और वो कितनी फ्रीक्वेंसी आएगी वो देख लेते हैं। न्यू टू इक्वल टू क्या बन जाएगा, one upon sorry V upon lambda two, V upon lambda two को मैं लिखूंगा one upon L under root of ये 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 लिख दिया। ये कितना है, ये कितना आया उसके कंपैरिजन में देखो कितना आया, वो वन अपॉन टू एल था, ये डबल आया उससे, ये टू न्यू आया, ये टू न्यू है इसीलिए सेकेंड हार्मोनिक है। क्लोज्ड organ pipe में सेकेंड हार्मोनिक नज़र ही नहीं आया था, उसमें डायरेक्ट वन थ्री फाइव था, इसमें वन टू आ रहा है, इसमें थ्री भी आएगा, ये सेकेंड हार्मोनिक हो गया। अब थर्ड मोड ऑफ वाइब्रेशन अगर आपने करना है तो देखो किस तरह से करेंगे। थर्ड मोड ऑफ वाइब्रेशन देखो, थर्ड मोड ऑफ वाइब्रेशन करने के लिए मैंने पहले ये बना के रख लिया, फिर उसके बाद मैं क्या बोल रहा हूँ आपको, पहला एंटी नोड है ओपन एंड्स में, ठीक है, ये एंटी नोड बना लिया। अब अगला एंटी नोड, ये पहला आपने बना चुके हो मोड वन, ये मोड टू, ये मोड थ्री, तो ये आ गया आपका ये। अब इसमें कितना बन रहा है आप देखो, इसको मार्क करो, जो वेव फॉर्म इसके अंदर बनी वो लैम्डा की टर्म्स में आपको लिखनी है ये, तो ये पूरी एक लैम्डा देखो पूरी वेव फॉर्म, और ये lambda by four, lambda by four कितना हो गया, ये हो गया थ्री बाई टू लैम्डा, ठीक है, पूरा एक lambda plus lambda by two, तो थ्री बाई टू लैम्डा, तो ये एल में three by two lambda, three by two lambda, इसलिए इसका आंसर कैसे लिखेंगे हम, यहाँ पे हम लिख देंगे एल इज इक्वल टू कितना बना, L is equal to three lambda three by two, यानी कि lambda three is equal to two L upon three, यानी कि nu three is equal to, nu three हो गया third harmonic, nu three is equal to, is equal to V upon lambda three. जब वी अपॉन लैम्डा थ्री लिखा तो वी अपॉन लैम्डा थ्री तो कितना बन गया, three upon two L under root of, ये देखो ठीक है, इक्वल टू कितना बन गया, three nu is equal to third harmonic. ये थर्ड हार्मोनिक बन गया और nu one is to nu two is to nu three dash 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 equal to क्या आया, one is to two is to three. First वाले केस में one is to two is to three आया था, लेकिन सेकंड वाले में one is to three is to five आया था, ठीक है। और जनरल अगर आपने न्यू एन निकालना हो तो वो किसके बराबर आएगा, यहाँ पे N upon two L under root of, सब कुछ आपको करके दे दिया, तीनों केसेस मैंने आपके साथ डिस्कस किए, ठीक है, ये सब है, ठीक है। ये जितनी भी हमने organ pipes में जो वेव फॉर्म बनाई है, कौन सी वेव फॉर्म थी, ये सारी की सारी डिस्प्लेसमेंट वेव फॉर्म्स थी। कौन सी थी, डिस्प्लेसमेंट वेव फॉर्म्स थी। लेकिन अगर प्रेशर वेव फॉर्म बनाने को आ जाए तो आपने क्या करना है वो भी मैं आपको थोड़ा सा सेक्शन लास्ट में कवर करने लगा हूँ। तो प्रेशर वेव्स की अगर कहानी बताऊँ आपको तो देखो किस तरह से है, आप ज़रा ध्यान से इसे देखना। अभी जैसे कहीं जहाँ नोड है वहाँ एंटी नोड बन जाएगा और जहाँ एंटी नोड है वहाँ नोड बन जाएगा, एज सिंपल एज that. देखो जैसे यहाँ, मतलब इस केस में, ये वाला केस का मैं बात कर रहा हूँ, इस केस में मान लो आपको अगर इसकी प्रेशर वेव फॉर्म, ये जितनी बनाई है यहाँ पे, ये कौन सी वेव फॉर्म है, डिस्प्लेसमेंट वेव फॉर्म्स है। अगर मैंने प्रेशर वेव फॉर्म बनानी है इसके लिए तो क्या बनेगी, जहाँ एंटी नोड है वहाँ नोड, जहाँ नोड है वहाँ anti node, as simple as that. तो ये लो, कभी कभी ये चीज़ पूछी जा सकती है, इसलिए ये आपने ये इसकी वेव फॉर्म आ गई, ये एंटी नोड, ये नोड, ये नोड, उल्टा कर देना है। यहाँ पे भी ऐसे ही करना है, यहाँ पे भी ऐसे ही करना है। ये लो मैं बना ही देता हूँ, ठीक है, ये देखो ऐसा, देखो यहाँ नोड, यहाँ एंटी नोड, तो इसका मतलब ये ऐसा जाएगा ना, ऐसा जाएगा, फिर यहाँ आएगा, ठीक है, ये देखो ऐसा ऐसा। क्यों हो रहा है ऐसा, नोड और एंटी नोड क्यों आ रहे हैं, क्योंकि आपको मालूम है प्रेशर वेव और डिस्प्लेसमेंट वेव के बीच में पाई बाई टू का गैप होता है, बिल्कुल पाई बाई टू का गैप होता है, तो इसलिए ये ऐसा बना है। तो इस तरह से आपने ये प्रेशर वेव्स को अंडरस्टैंड किया क्या कि प्रेशर वेव की अगर वेव फॉर्म आएगी बनाने के लिए तो आपने इस तरह से बना लेनी है, ठीक है। बस ये इसकी कहानी है, इसको अच्छे से रीड करो। ये एक तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने आपको एक ही वीडियो के अंदर कवर किए हैं, इनको बहुत अच्छे से समझ के रखो। This is very very important and very very.